नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम ईस्टर्न ब्रिज सिक्स की चर्चा करेंगे। ईस्टर्न ब्रिज सिक्स भारत और ओमान के बीच वायु सेनाओं का अभ्यास है जो हाल ही में जोधपुर में संपन्न हुआ है। यह अभ्यास, हालांकि ईस्टर्न ब्रिज फाइव भी वायु सेनाओं का अभ्यास भारत और ओमान के बीच में ये मसीरा में 2019 में हुआ था, ईस्टर्न ब्रिज फाइव, और ये ईस्टर्न ब्रिज सिक्स हाल ही में जोधपुर में हुआ है भारत के अंदर, इसलिए आगामी परीक्षाओं में ये प्रश्न पूछा जा सकता है। ठीक है, तो ईस्टर्न ब्रिज सिक्स भारत और ओमान के बीच होने के साथ ही इसका क्या फायदा हो सकता है भारत को सामरिक दृष्टिकोण से, रक्षा के दृष्टिकोण से, ये देखने की बात है और समझने की बात है। तो इसको समझने के लिए निश्चित रूप से हमको इसके ज्योग्राफिकल जो पोजीशन है, जो भौगोलिक स्थिति है ओमान की, वो समझनी होगी कि भारत के लिए ओमान क्यों इतना महत्वपूर्ण हो सकता है और ये सैन्य अभ्यास क्यों इतना महत्वपूर्ण हो सकता है। ठीक है, भारत गल्फ कंट्री का एक ऐसा देश है जिसके साथ भारत तीनों सैन्य अभ्यास करता है, जल सेना का भी, वायु सेना का भी और थल सेना का भी। तो हम इसे समझने का प्रयास करेंगे। ओमान, ये ओमान और भारत के बीच में होने वाला जो ईस्टर्न ब्रिज जो सिक्स हुआ है जोधपुर के अंदर, और ये भारत के लिए कितना सामरिक दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण हो सकता है, इस विषय पे हम बात करने के लिए इसके मैप को समझने का प्रयास करें ताकि आपको ज़्यादा दिक्कत ना हो। ये आपका पोजीशन है, देख लें, ये आपका भारत, यहां पे देख लीजिए, ये भारत है और ये अरबियन सी है। ठीक है, ये जो पार्ट आप दिखाई दे रहा है, ये जो आपको पार्ट दिखाई दे रहा है, ये भैया ओमान है। ठीक है, ये ओमान है। ठीक, अब ये जो ओमान वाला पार्ट है एकदम हिंद महासागर से लगा हुआ, और ये भारत है। भारत और ओमान में कितना दूरी है? अगर सामरिक दृष्टिकोण से देखें तो भारत का सबसे निकटतम देश ठहरेगा सामरिक दृष्टिकोण से ओमान। ठीक है, सबसे निकटतम देश। और यहां पे देखेंगे इस पोजीशन पे, इस पोजीशन पे आप देखेंगे कि हुरमुज स्ट्रीट है, हुरमुज स्ट्रीट नहीं, इस पोजीशन पे होर्मुज स्ट्रीट है, होर्मुज जलडमरू मध्य है, जो पर्शियन गल्फ और आपको ओमान गल्फ को जोड़ता है, ठीक है। और भारत एक तेल आयातक देश है और मैं आपको बता दें कि भारत अपने तेल आयात का पांच परसेंट, पांचवा हिस्सा इसी पर्शियन गल्फ और होर्मुज स्ट्रीट का रास्ते का प्रयोग करता है आयात के लिए, तेल आयात के लिए। तो निश्चित रूप से इस दृष्टिकोण से भी बहुत महत्वपूर्ण होता है भारत का ओमान के साथ इस तरह का रिलेशन। तो सामरिक दृष्टिकोण से भी, आर्थिक दृष्टिकोण से भी, साथ ही साथ आप देखेंगे कि ओमान का जो पोजीशन है, ओमान में आप देखेंगे कि ये पोजीशन देखिए ओमान का, ये जो पोजीशन है ओमान का, यहां पे आपका एक दुकम बंदरगाह है, दुकम बंदरगाह। तो जो दुकम बंदरगाह है, दुकम बंदरगाह, यहां भी भारत ने अपनी पहुंच बना ली है दुकम बंदरगाह में। अब दुकम बंदरगाह में भारत का पहुंच कितना महत्वपूर्ण हो सकता है, आप देखिए। ये ईरान है और ईरान में इस पोजीशन पे चाबहार है, चाबहार बंदरगाह। ये पाकिस्तान है और इस पोजीशन पे ग्वादर बंदरगाह है। ग्वादर और चाबहार में 80 किलोमीटर का की दूरी, 80 किलोमीटर का दूरी है, ठीक है। ये श्रीलंका और यहाँ हम्बनतोता है, ये हम्बनतोता और ये ग्वादर, ये ग्वादर जो पाकिस्तान में है, ये हम्बनतोता जो श्रीलंका में है। यहाँ पर चीन ने अपना बंदरगाह डेवलप कर रखा है ग्वादर पे, है ना, हम्बनतोता पे अपना बेस चीन ने तैयार कर रखा है। लेकिन इसके जवाब में ईरान में जो ये चाबहार है, चाबहार <clears throat> भारत ने डेवलप कर रखा है। तो एक तरह से चाबहार चाइना का एक जवाब हो सकता है। चाइना ने अगर ग्वादर पे अपना डेवलप किया बेस, तो भारत ने चाबहार डेवलप करके चाइना को एक तरह से जवाब दिया, तो भारत ने चाबहार डेवलप करके चाइना को जवाब देता है और इस तरीके से हिंद महासागर में अरबियन सी के अंदर एक संतुलन पैदा करने का प्रयास करता है। लेकिन भारत का दुकम बंदरगाह तक पहुंच होना निश्चित रूप से चाइना को, जो चाइना की जो अपनी एक पॉलिसी है, उस पॉलिसी का एक बहुत बढ़िया जवाब भारत के द्वारा चाइना नीति को अपनी डिप्लोमेसी से भारत दे सकता है। दुकम ही बंदरगाह केवल नहीं है भाई साहब, कि यहाँ दुकम बंदरगाह है और चाबहार बंदर, चाबहार बंदरगाह और दुकम बंदरगाह में बहुत नज़दीकी है। और जैसे जैसे आप नीचे जाएंगे आपको मॉरिशस आपको आइलैंड मिलेगा, आगा लेगा आइलैंड मिलेगा, जहां पे भारत ने वहां भी अपनी पहुंच एक बेहतर बना रखा है। तो निश्चित रूप से हिंद महासागर में चाइना की अगर अपना शक्ति बढ़ाने का प्रयास करेगा तो उसके लिए भारत ने अपना एक निश्चित रूप से जियो पॉलिटिक्स में यहाँ पे अरेबियन सी के अंदर चाइना पे एक एज लेता हुआ दिखाई देगा, ठीक है। तो निश्चित रूप से भारत और ओमान के बीच में सामरिक महत्व के दृष्टिकोण से देखें तो जिस पोजीशन पे ओमान ठहरता है और दुकम बंदरगाह तक भारत की पहुंच हो जाना निश्चित रूप से इस क्षेत्र में भारत की स्थिति को मजबूत करता है। केवल यही नहीं है, केवल यही नहीं है, इसके साथ साथ यहाँ पे अगर जो समुद्री डाकू हैं, ठीक है, जो निश्चित रूप से माल इस समुद्र के अंदर लूटने का प्रयास करते हैं, उसको भी कंट्रोल करने में भारतीय जल सेना का सहयोग ओमान से मिल सकता है। भारतीय जल सेना को ओमान से सहयोग मिल सकता है। तो बहुत ही महत्वपूर्ण है और गल्फ कंट्री का एकमात्र कंट्री है ओमान, जिसके साथ भारत की तीनों सेनाएं प्रैक्टिस करती हैं। इस दृष्टिकोण से देखें तो निश्चित रूप से ओमान और भारत की जो रिलेशन है सामरिक दृष्टिकोण से, आर्थिक दृष्टिकोण से, है ना, जियोपॉलिटिकल दृष्टिकोण से बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। और निश्चित रूप से ये गल्फ कंट्री, ये पर्शियन गल्फ, ये ओमान गल्फ को भी होर्मुज स्ट्रीट जोड़ता है और इस स्ट्रीट का प्रयोग भारत अपने तेल आयात का जो जितना हिस्सा है उसका पांचवा हिस्सा इसी रास्ते से वो आयात करता है। तो इस दृष्टिकोण से भी निश्चित रूप से भारत इस क्षेत्र में अपनी मजबूत स्थिति बनाने का प्रयास कर रहा है। अगर हम इस ईस्टर्न ब्रिज सिक्स के <clears throat> बाकी पॉइंट पे चलें तो हम देखेंगे कि अभी आपने तो मैप समझ ही लिया। अब आप यहाँ पे अगर तथ्य के हिसाब से देखें तो आप ध्यान रखेंगे, मैंने अपने लेक्चर में बोला भी अभी जस्ट कि यहाँ हो गया जोधपुर, ठीक है, और ये हो गया जोधपुर में जो वायुसेना का जो अभ्यास हुआ है ओमान और भारत के बीच में छठा है, ईस्टर्न ब्रिज सिक्स नाम दिया गया है। और जो ईस्टर्न ब्रिज फाइव है ये 2019 में आपको मसीरा में हुआ था, जो ओमान में ही है, ठीक है, और जोधपुर तो भारत में ही है, ठीक है। और मसीरा का अगर मान लीजिए आपको कहीं दिक्कत हो कि मसीरा सर कहाँ है थोड़ा बता देते, तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ। मसीरा का ये पोजीशन है, देखिए ओमान ही है ना, यहाँ मसीरा है, ये मसीरा है, ठीक। तो आगे हम लोग बढ़ते हैं और कुछ पॉइंट्स जो मैंने अभी लेक्चर में सारा कुछ बोल दिया है, मैं इसलिए आपको ये दिखा दे रहा हूँ कि आप चाहें तो नोट कर सकते हैं, ठीक है। एक तो आप देख लीजिए कि भारत के लिए ओमान का जो सामरिक महत्व में जो अभी अभी लेक्चर दिया, उस लेक्चर के दौरान हमने आपको ये बताया कि ओमान खाड़ी क्षेत्र में भारत का सबसे करीबी रक्षा साझेदार है और भारत के रक्षा एवं सामरिक हितों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हो सकता है। ओमान होर्मुज जल डमरू के, के प्रवेश द्वार पर है और जिसके माध्यम से भारत अपने तेल आयात का लगभग पांचवा हिस्सा आयात करता है। मजबूत भारत ओमान रणनीतिक साझेदार के लिए रक्षा सहयोग एक प्रमुख स्तंभ के रूप में उभरा है, ठीक है। निश्चित रूप से ये जो रक्षा संबंध बनाए जाते हैं आ, उसका भारत और ओमान के बीच में एक वैचारिक आदान प्रदान भी होता है, ठीक है।
एक नेक्स्ट पॉइंट पे अगर चलें तो ओमान खाड़ी क्षेत्र का एकमात्र देश है जिसके साथ भारतीय सशस्त्र बलों की तीनों फोर्स नियमित रूप से द्विपक्षीय अभ्यास करती रही है। ठीक है, जैसे नसीम अल बहर, अल नगाह और ईस्टर्न ब्रिज। नसीम अल बहर दोनों देशों के बीच में आयोजित आयोजित नौसैनिक अभ्यास है। अल नगाह जो है वो दोनों देशों के बीच में एक संयुक्त अभ्यास है सेनाओं का, और ईस्टर्न ब्रिज जो है दोनों देशों के बीच की वायु सेनाओं का सैन्य अभ्यास है, वायु सेनाओं का अभ्यास है। तो नसीम अल बहर, अल नगाह, ईस्टर्न ब्रिज, गल्फ कंट्री का एकमात्र कंट्री ओमान जिसके साथ ये तीनों प्रैक्टिस भारत करता है। निश्चित रूप से भारत के लिए ओमान कितना महत्वपूर्ण हो सकता है आप देख सकते हैं। उसके भौगोलिक स्थिति को भी आपने समझने का प्रयास किया है और साथ ही कुछ तथ्य हैं जिसको मैं आपके सामने प्रेजेंट कर देता हूं। ओमान समुद्री डकैती अभियानों, जो उस एरिया में अगर समुद्र डकैती पड़ रहा है तो उसमें भी निश्चित रूप से अरब सागर में भारतीय नौसेना को महत्वपूर्ण योगदान या महत्वपूर्ण सहायता प्रदान कर सकता है। साथ ही आप देखेंगे कि ओमान में जो दुकम बंदरगाह है, जो मैंने दुकम बंदरगाह का भी चर्चा किया कुछ देर पहले, मैप पे दुकम बंदरगाह की पोजीशन आप देख ही रहे हैं कि दुकम बंदरगाह तक पहुंच बनाने का क्या मतलब है भारत का। आपने चाबहार का पोजीशन देखा, आपने ग्वादर का पोजीशन देखा, ग्वादर पाकिस्तान में, चाबहार ईरान में, है ना। ग्वादर पर कंट्रोल चाइना का, तो चाबहार पे इंडिया का, नीचे दुकम, फिर आप आगा लेगा में चले जाएं नीचे मॉरिशस की तरफ, तो देखेंगे दुकम बंदरगाह पे भारत की पहुंच का मतलब क्या है कि हिंद महासागर क्षेत्र में अपनी उपस्थिति का विस्तार करने हेतु एक रणनीतिक कदम के रूप में भारत ने सैन्य उपयोग और सैन्य समर्थन हेतु ओमान में दुकम के प्रमुख बंदरगाह तक अपनी पहुंच हासिल कर ली है। इसका मतलब है कि यह कदम क्षेत्र में चीनी प्रभाव और उसकी गतिविधियों का मुकाबला करने हेतु भारत की समुद्री रणनीति का यह एक हिस्सा है। निश्चित रूप से दुकम बंदरगाह भारत को अरबियन सी में और मजबूत करेगा और चीनी प्रभाव को कंट्रोल करेगा, उसकी गतिविधियों से मुकाबला करने के लिए यह बंदरगाह बहुत ही महत्वपूर्ण हो सकता है। दुकम बंदरगाह दुकम बंदरगाह ओमान के दक्षिण पूर्वी समुद्र तट पर स्थित है, जो मैंने आपको मैपिंग के दौरान उसके एग्जैक्ट लोकेशन को दिखाया है। और इस तरीके से यह रणनीतिक रूप से ईरान के चाबहार बंदरगाह के निकट स्थित है और सेशल्स और मॉरिशस में, मॉरिशस के जो आगा लेगा में भारत जो विकसित कर रहा असप्शन द्वीप, ठीक है, के साथ दुकम भारत के सक्रिय समुद्री सुरक्षा का एक रोड मैप हो सकता है। देख लीजिए रोड मैप कैसे हो सकता है, ईरान में चाबहार, फिर चाबहार को लिंक कीजिए दुकम से, और दुकम से लिंक कर दीजिए नीचे जाके किससे, मॉरिशस से, ठीक है। तो एकदम से आपका वो पूरा हिंद महासागर पे एक तरह से भारत का आ, एक बहुत बढ़िया एंगल के साथ कंट्रोल हो सकता है और चीन के साथ बहुत बढ़िया मुकाबला भारत दे सकता है, चीन की शक्ति को वहां संतुलित कर सकता है। तो निश्चित रूप से ये आज का जो वीडियो है ईस्टर्न ब्रिज से संबंधित है ना, ईस्टर्न ब्रिज 6 जो भारत और ओमान के बीच में वायुसेना का सैन्य अभ्यास है जो जोधपुर में हुआ है, और उसका सामरिक महत्व क्या के, के दृष्टिकोण से ओमान कितना इंपॉर्टेंट हो सकता है हमारे लिए, निश्चित रूप से इस वीडियो के माध्यम से आपको समझ में आया होगा। ठीक है, धन्यवाद।